दोस्तों Tech News की फर्स्ट इपसोड के अंदर आपका स्वागत है और आज हम आपके लिए लिए हैं बहुत ही तगड़ी और इंट्रेस्टिंग टेक न्यूज सिर्फ आपके लिए तो आज का जो वीडियो है वह बहुत ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो बस आपको 2016 जो की अगले साल तक आ सकता है बताई जा रहा है कि उसके अंदर जो कैमरा नोच है वो देखने को नहीं मिलने वाला है मतलब कि जो कैमरा है और जो फेशिल रिकॉगनिजिशन है वो आपको अंडर डिस्प्ले ही देखने को मिलने वाला है दोस्तों जो सेकंड न्यूज हमारे पास निकल के आ रही है वो हरी हमारे पास इंडियन बैंक्स की तरफ से सुनने में है कि आने वाले टाइम के अंदर आगर आप कोई भी बड़ा ट्रांजिक्शन करते हो या फिर बड़े अमाउंट का ट्रांजिक्शन करते हो तो आपको biometric या facial recognition से गुजरना पड़ सकता है तो future के अंदर आप कोई भी 25 लाग का कोई transaction करते हो तो आपको इस biometric या facial recognition से गुजरना पड़ेगा जो government है वो ये start कर रही है ताकि जो online frauds वगरा है इनको रोका जासे है और वैसे देखा जाए तो ये सही है क्योंकि हमारे देश के अंदर online frauds है वो बहुत ही जादा हो रहे है और सुनने में तो ये भी आया है कि कुछ banks नहीं ये शुरू भी कर दिया है वैसे इस चीज़ के बारे में आप क्या सोचते हैं comment करके जरूर बताना दोस्तो जो अगली खबर हमारे पास निकल के आ रही है वो आ रही है हमारे पास एपल की द्रफ से एपल की जो CEO है टिम कूगी उनकी जो salary है वो कट होने वाली है और कट होने के बाद ये लगबग उनकी salary की आदी हो जाएगी अब उन्हे 49 million dollars ही मिलेंगे जो कि लगबग इंडियन currency में होते हैं 400 करोट रुपए only Microsoft ने wall-e नाम करके एक AI डवलप किया है जो कि 3 second के अंदर अंदर आपकी voice को imitate करेगा और हूब हूब वैसी के वैसी आपको सुनाएगा हलंकि ये robotic wave के अंदर होगा बट स्टिल ये 3 second के अंदर आपको सुनेगा और हूब हूब वैसी के वैसी आपको सुनाएगा दोस्तों ये वाली news बहुत ज़्यादा interesting होने वाली है Google के लिए क्योंकि Competition Commission of India ने 1300 करोट रुपगा find डाल दिये हैं Android के उपर उनका कहना है कि आप अपने smartphone manufacturer को बात नहीं है अलांकि High Court ने ये बात उनको कही है अब Google Supreme Court के पास गए है और Supreme Court अब उनको सुनने वाला है तो अब आगे देखते हैं कि आगे क्या होता है बट स्टिल Competition Commission of India ने तो find डाल दिया है इन्फिनिक्स इसी महीने अपने तीन प्रोडक्ट लॉंच करने वाला है हर महीने इन्फिनिक्स कुछ ना कुछ नया लेके आ रहा है और वैसे भी आजकल इन्फिनिक्स के फोन काफी बिखते भी है इन्फिनिक्स जीरो 5G 2023 जिसमें Dimensity 1080 होगा और ये इन्फिनिक्स 5G जो आया था कुछ वैसा ही होगा उसके साथ ही इन्फिनिक्स का Note 12 IBR है योगि एक बजट केटेगरी का स्मार्टफोन है इसके साथ ही इन्फिनिक्स का Zero Box Ultra उनका एक बहुत ही अच्छा लैप्टॉप भी है वो आपको देखने को मिलेगा दोस्तों वैसे पूरा कंफर्म नहीं है बट कुछ सर्टिफिकेशन वेबसाइट के उपर हमें Nothing ये टू भी देखने को मिला है Nothing के फोन साल में एक या ज़्यादा स्यादा दोवा सकते है बट इस साल Nothing का केवल एक ही फोन आएगा बट Multiple TWS आने वाले हैं तो Nothing का फोन सबसे पहले आने वाला है प्रीमियम फोन की बात करूँ तो यहाँ पर OnePlus 11 आप पिछले साल जो 10 आ रहाया था OnePlus का उसी की सक्सेस के बाद ये आने वाला है और इसका जो production है वो जल्दी इंडिया में स्टार्ट होने वाला है क्योंकि इसकी official website के उपर इसका नाम देखने वोग मिला है तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज की tech news I hope अच्छे लगी होगी और किसी भी news के related आपका कोई भी question हो तो आप मुझे comment करके पूँच सकते हैं और अगर आपको मारा वीडियो पसंद आया हो तो like कीजिए अपने सारे दोस्तों में प्लीज शेर कीजिए और मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाई बाई See you again